हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रुचि अजय और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ इंस्टेंट खोए की रेसिपी। अगर हम खोया दूध से बनाएँ तो काफ़ी वक्त लेता है, तो आज हम बहुत ही जल्दी में बनाएँगे खोया, वो भी तीन चीज़ों से, बिल्कुल इंस्टेंट एकदम घर पे बनाएँगे, वो भी कम समय में बनाएँगे। तो आप देखिए इतना सॉफ्ट और नरम सा आपको खोया मिलेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप milk powder लिया है, आधा कप मिल्क और दो चम्मच देसी घी के। आप कोई भी कटोरी या गिलास ले लीजिए या कप ले लीजिए और उसके हिसाब से आप सारी मेजरमेंट्स कीजिए, पर एक ही चीज़ को रखिएगा। तो यहाँ पे मैं एक मोटे तले वाली कढ़ाई लूँगी, प्रेफरेबली आप एक नॉन स्टिक पैन लें और उसके अंदर हम अपने दो बड़े चम्मच देसी घी को मेल्ट करेंगे। तो देसी घी हमारा यहाँ पे मेल्ट हो रहा है, आप देख सकते हैं। जैसे ही ये मेल्ट हो जाएगा हम इसके अंदर दूध डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे आधा कप दूध लिया है। आप कोई एक चीज़ ले लीजिए, कटोरी या कोई कप, और सारी मेजरमेंट्स उसी के हिसाब से कीजिए, milk powder की भी और दूध की भी। तो आधा कप दूध मैंने इसमें डाल दिया है और साथ ही हम डाल देंगे एक कप milk powder. अब इसे हमें गैस को कर देना है लो मीडियम फ्लेम पे और कॉन्टीन्यूसली इसको हमें इस तरह से हिलाते जाना है ताकि कोई भी लम्प्स ना बने। अगर कोई बन रहे हैं तो उसे आप ब्रेक कर दीजिए इस तरह से और इसे लगातार हम चलाते रहेंगे, बीच में रुकेंगे नहीं, नहीं तो ये नीचे लग सकता है। इस बात का आप ध्यान रखें और गैस की फ्लेम को लो मीडियम रखें। देखिए इस तरह से इसको हम हिलाते रहेंगे और ये हमारा, आप देखेंगे धीरे धीरे ये हमारा ड्राई होता जाएगा और ये क्वांटिटी में कम होगा। तो देखिए इस तरह से अगर आप पतले तले वाला लेंगे बर्तन तो ये नीचे लग सकता है और फिर जले का टेस्ट आ सकता है। तो इस बात का आप ध्यान रखें कि आपको एक मोटे तले का ही बर्तन लेना है। तो आप देखिए ये सूखता जा रहा है, ड्राई हो रहा है और ये थिक होता जा रहा है कंसिस्टेंसी में। आप इसे चलाना बंद ना करें, लगातार इसको चलाते रहिए। तो करीब चार से पाँच मिनट के अंदर ये तैयार हो जाता है, डिपेंडिंग अपॉन कि आपने बर्तन किस तरह का लिया है। तो ये देखिए इस तरह से हम साइड से इसको निकालते जाएंगे और ये हमारा ऑलमोस्ट तैयार होने की स्टेज पे है। थोड़ी देर और मैं इसको पकाऊंगी। तो सिर्फ चार से पाँच मिनट की मेहनत है ये हमारी। हमें गैस की फ्लेम को लो मीडियम रखना है और लगातार इसको इस तरह से चलाते जाना है, साइड से इसको निकालते रहिए और आप देखेंगे कि हमारा खोया तैयार है। तो ये देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट टाइम है इसको निकालने का। इसने साइड्स को छोड़ दिया है, बर्तन के साइड्स को इसने लीव कर दिया है। तो अब आप इसको निकाल लीजिए बाहर। तो मैंने यहाँ पे एक शीशे की कटोरी में इसको निकाल लिया है। इसको मैं ठंडा होने के लिए रखूँगी। उससे पहले आपको दिखाने के लिए कितना परफेक्ट बना है, देखिए इसे प्रेस कर रही हूँ स्पून से, कितना सॉफ्ट है, नरम है। तो इसे मैं यहाँ पे डीमोल्ड करती हूँ। तो हमारा Instant khoya तैयार है milk powder से। ये खोया बिल्कुल दूध वाले खोए के, प्योर दूध के खोए की तरह ही लगता है। आप इसे मिठाइयों में, सब्जियों में यूज़ कर सकते हैं। बहुत आसानी से झटपट बन जाता है। तो जितनी क्वांटिटी का आपको चाहिए उतना आप बनाइए। और देखिए बिल्कुल परफेक्ट नरम बना है ना। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.